क्या आपके पार्टनर ने आपकी जिंदिगी में सिर्फ और सिर्फ आंसू और दड़ दे दिये हैं। क्या किसी थर्ड पार्टी की वज़े से आपका सपना तूट गया है, आपका रिष्टा अधूरा रहे गया है। अब तो ये आलम हो चुका है कि रो रो के आंसू भी सुखते चले जा रहे हैं, इमोशन कहीं न कहीं खतम होते चले जा रहे हैं, बहुत जादा ब्रेकडाउन आपकी लाइफ में आ चुका है, सपने कहीं न कहीं आपके तूट गए हैं। अगर आप जानना चाहते हो क्या चल रहे हैं थर्ड पार्टी और आपके पार्टनर के बीच में तो आज का वीडियो आपके लिए हैं। और अगर आपको पता है और आप परिशानी जहिल रहे हो इस वज़े से तो चलिए देखते हैं क्या चल रहा है आपके पार्टनर और थर्ड पार्टी के बीच में। अपनी personal readings book करवाना चाहते हैं तो details description box में दिये हुए हैं WhatsApp कीजिए WhatsApp group का link join कीजिए और अपनी readings book करवाईए ध्यान आपको ये रखना है personal readings paid है, chargeable है चलिए पहले आपकी energies को check out करते हैं divine please angels guide कीजिए बताए क्या चल रहा है viewers की life में viewers के energies क्या आ रही है चलिए claim जरूर कीजेगा triple one और like share, subscribe कर लिजे जल्दी जल्दी चैनल को क्योंकि subscribe करेंगे तो tarot channel का हिस्सा बन पाएंगे और cards के साथ connect हो पाएंगे cards में energies होती है so end तक video को जरूर देखेगा बीच में अगर आप skip करेंगे तो energies break हो जाती है so चलिए आपके energies को read कर लेते है शान्त हो जाएए positive हो जाएए cards के साथ connect हो जाएए जिस भी person के बारे में सोच करके आप इस video को देख रहे हैं उनका नाम और image अपने दिमाग में जरूर रखेगा first card देखते हैं first card आया है आपके energies में transformation का card okay next आया है success comparison okay courage isolation existence the dream compromise understanding so यह आई है कुछ आपकी energies अब हम check out करते हैं आपके partner की energies और third party की energies क्या आ रही है so divine please guide कीजिए क्या आ रही है third party और partner की energies harmony guidance suppression laziness abundance abundance miser traveling celebration postponement fine okay okay so देखिए क्या हो रहा है आपके energy में सबसे पहले आपके energy check out करते हैं so देखिए आपके life में एक dream आपने देखा था एक सपना आपने देखा था कि आपका partner ऐसा होना चाहिए या ऐसी होनी चाहिए आपको आपका life partner ऐसा चाहिए loyalty होनी चाहिए मानदारी होनी चाहिए रिष्टों में प्यार होना चाहिए रिष्टों में और कहीं न कहीं आपने एक dream देखा और इस dream partner को आपने सामने आते हुए भी देखा आपनी life में enter करते हुए भी देखा आपकी life में जो आपने सपने देखे वो आप पूरा करना चाहते थे आपने एक पार्टनर का सपना देखा और ये पार्टनर आपके जिंदिगी में आया बट ये कही न कही पार्टनर क्या हुआ है कि आपका सपना कही न कही इस पार्टनर ने तोड़ दिया एक भरोसा था आपका इसके ओपर वो इसने तोड़ दिया, आपको आईसोलेशन में छोड़ दिया, आपको अकेला रोता हुआ छोड़ दिया, आपके आसुओं का इस पे कोई फरक नहीं पड़ रहा है, आपके गिड़ गिड़ाने का, आपके माफी माँगने का, या फिर का इसके ओपर कोई फरक नहीं पड़ रहा है बहुत रोए हो बहुत जादा गिरगिराए हो बहुत कॉंप्रोमाइजिस किये हैं इस पर्सन की वज़ेसे आपने अपनी लाइफ में बहुत प्रॉब्लम्स जेली हैं बहुत ट्रॉबल्स जेले हैं कई बार आपने सिचुवेशन को समालने की बचाने की कोशिश की लेकिन यहाँ पर इतना सक्त दिल इस इंसान का अपने लिए सेल्फ रीजन्स की वज़ेसे अपनी खुद की खुशियों की वज़ेसे इस पर्सन ने आपको कॉंप्रोमाइजिस करने पर छोड़ दिया कहीं न कहीं आपने अपनी खुशियों के साथ कॉंप्रोमाइजिस किया आपने अपने सपनों के लिए कॉंप्रोमाइजिस किया और आपकी लाइफ में इतने आसू भर दिये इस पर्सन ने इस थोड़ पार्टी की वज़ेसे कि एक वैल्यू आपकी नीचे गिरा दी आपक कही न कही तूट गया है और जो एक जिन्दगी आपने सोची थी जो खुशियों भरी जिन्दगी आपने सोची थी वो कही न कही रुक गई है थम गई है काफी जादा प्रॉब्लम्स आपके जिन्दगी में आ गए है कही न कही एक कैदियों वाली फीलिंग आपको आने लगी है ऐसा लगने लगा है कि यह कहां पर जिन्दगी अटक गई है ना किसी और की वज़े से आपके आपने पार्टनर ने आपको धोका दे दिया है बहुत काफी जादा आपकी सिच्वेशन ऐसी आपके पार्टनर ने कर दी कि आप जैसे कि एक्जिस्टी नहीं करते हो आप आपको डाउन दिखाया आपकी बेजिती की आपको बदनाम करने की कोशिश की आपको ही नीचा दिखाने की कोशिश की इस थर्ड पार्टी के सामने उन्होंने ये तक कह दिया होगा कि जो भी इन्होंने किया जो भी कुछ इन्होंने अपनी जिन्दिगी में किया या यह ज इसी इंसान की थुरू जो आपके सपनों में था, आपका अपना लाइफ पार्टनर था, कैसे को इंसान इस तरीके से बदल सकता है, किसी नए इंसान के आते ही पुराने इंसान की बेज़ती करना, उसको नीचा दिखाना, उसमें सिर्फ और सिर्फ गल्तिया निकालना, भूल अपना सब कुछ अपने दाव पे लगा दिया, आपने सिर्फ इसके बारे में सोचा, इसके खुशियों के बारे में सोचा, और इसने आपकी जिंदगी में आसू दे दिये, तकलीफ दे दिये, बट डिवाइन आपको ये बताना चाहरे हैं, कि बहुत दिल तूटा है, लड़ने की सच्चाई का सामना करने की, अगर आप पहले वीक थे, इनसेंट थे, भोले भाले इनसान थे, कमजोर दिल के थे, प्यार भरा था दिल में, हर किसी पे विश्वास कर लेते थे, ट्रस्ट कर लेते थे, अब कही न कहीं आपके अंदर एक हिम्मत आ रही है, बहु इसे कई लोगों ने शुरू कर दिया, और अगर नहीं किया है, तो करना शुरू कर दीजे, आपके अंदर एक magic है, आपके अंदर सब कुछ करने का एक magic है, आप एक magician हो, आपके अंदर वो ताकत है, कि आप कुछ भी achieve कर सकते हो, आप manifestations कर सकते हो, जब आपने manifest किया, तब आ level पर लेकर जाएए कि सामने किसी के भी हिम्मत ना हो आपको नीचा दिखाने की आपको बदनाम करने की आपको बुरा भला बोलने की कहीं न कहीं आपकी dependency इस partner के उपर है इसलिए इस person ने आपको इतना नीचा दिखा दिया आपको अपनी existence पर काम करना पड़ेगा, अपना लेवल आपको हाई करना पड़ेगा, अपने अंदर changes लेकर के आने पड़ेंगे, divine आपको यही बता रहे हैं कि transformations चल रहे हैं अभी आपके अंदर, बहुत जादा बदलाव आ रहे हैं आपके अंदर, comment box में जरूर लिखेगा बताईएगा कि क्या transformations आपके life में आ रहे हैं, कितना बदल चुके हो आप इस incidence के होने के बाद, क्या कुछ changes आए हैं आपके life में, बट जैसे ही आप अपनी life को transform करेंगे, आपकी life में जैसी changes आने शुरू हो जाएंगे, आप अपनी existence पे काम करने शुरू कर देंगे, आपके life में success जरूर आएगी, अगर आप reunion चाहते हैं, तो reunion claim कीजेगा, अगर आप move on कर चुके हैं, new partner चाहिए, तो जरूर claim कीजेगा, लेकिन अगर आप karma चाहते हैं, तो जरूर से जरूर करma claim कीजेगा, because success आपकी तरफ आ रही है, आपकी मेहनत जाया नहीं जाएगी, आपके जो संसकार हैं, वो कहीं न कहीं आपका साथ देंगे, आपका divine support आपके पास है, आपका जो pure soul है, वो आपके पास है, अगर आपने किसी का बुरा नहीं किया है, तो आपके साथ भी बुरा नहीं होगा, ये कुछ lesson है आपकी जिंदिगी के जो आपको और strong बना रहे हैं, आपको हिम्मत दे रहे हैं, सही गलत में पहचान करा रहे हैं, उस भोले पन से निकाल रहे हैं, जो एक सीधा पन, एक भोला पन आपके अंदर था, अब आप बहुत जादा strong हो चुके हो, बहुत जादा ताकतवर हो चुके हो, अपने अंदर एक ताकत भरिये, अपने अंदर करेश लेकर के आईए, आप कुछ भी इस दुनिया में कर सकते हैं, डिप्रेस होने की, परिशान होने की जरुवत नहीं है, बहुत जल्द आपका ट्राइम बदलने वाला है, बहुत जल्द खुशिया सकस्स आपकी जिंदगी में आने वाली है, अब यहां हम देख लेते हैं, अक्चल में क्या चल रहा है, थोर्ड पार्टी और आपके पार्टनर के बीच में, तो डेफिनेटली चीजें स्टार्टिंग में काफी कुछ ठीक ठाक चलती हुई, मुझे दिखाई दे रही है, का यहां पर धोका या किसी भी जालसाजी या किसी भी बेगमानी की कोई जगा नहीं है, तो यह चीजें इन दोनों में डिसकुशन्स जरूर हुई है, लेकिन जैसे जैसे समय बदला है, जैसे जैसे समय आगे बड़ा है, वैसे वैसे मैं यह देख पारी हूँ, कि आपके जो पार्टनर है, वो यहां पर बहुत परिशान होते होई दिखाई दे रहे हैं, सब तरफ से घिरे होई दिखाई दे रहे हैं, बहुत जादा लेजी ने सालसी पन आपके पार्टनर के अंदर आता चला जा रहा है, इस थर्ड पार्टी की वो जैसे आपके पार्टनर की लाइ इसा उसकी property और यह सब जो एक materialistic चीज़े हैं वो उसके लिए आपके partner को अपनी जिन्दगी में चाहती है, right gender bias reading नहीं है, आप जिस भी gender के हैं, आपके partner जिस भी gender के हैं देख सकते हैं, एक possibility यह भी है कि आपके partner को कही न कहीं आपके अंदर यह problem दिखती है कि आप financially strong नहीं है तो यह third party कहीं न कहीं financially strong है तो जरूरते या तो third party आपके partner की कर रही है पूरी या फिर आपके partner कर रहे हैं third party की पूरी, so यह जरूर है बढ़ हाँ, यहां कई situations में ऐसा दिखाई दे रहा है कि third party बहुत जादा लालच में है, लालची है और आपके partner का पैसा और समान और ची आपके partner आपके पास आने से वो रोकती है, ठीक है, आपके partner को आपके पास आने नहीं देती है और वो कुछ ना कुछ इस तरीके से manipulate करती है आपके partner को कि आपके partner आपसे खुद बखुद दूर हो जाएं, आप मेंसे कुछ लोगों के cases यहां पर black magic का भी सहारा लिया गया है और कुछ चीजें आपके जिंदगी में इसने ऐसी भर दी हैं कि आप खुद भी आप चेक करेंगे तो आपके partner अच्चानक से चिर्चड़े हो जाते हैं, लड़ने जगरने लगते हैं, इवन आपके शरीर में भी कही न कहीं कुछ चिर्चड़ापन और एक आलसीपन आपक दिमाग बहुत जादा चलाती है, पैसा, materialistic चीजों में इसका दिमाग जादा रहता है, ठीक है आपने प्यार मांगा था, आपने प्यार के अलावा कुछ नहीं मांगा लेकिन इसका दिमाग प्यार में कहीं भी नहीं है, इसका दिमाग सिर्फ और सिर्फ आपके partner के materialistic आपके partner का जो यह सफर है, यह मुश्किल होता चला जा रहा है, क्योंकि इस third party की life में, खुद तो celebrations करती है, खुद तो दूसरों के साथ घूमती है, फिरती है, celebrate करती है, इसके life में कोई third party situation ज़रूर बन चुकी है, जिसकी वज़े से आपके partner जो है, वो बहुत जादा तकल कई बार कोशिश करते हैं समझाने की या कुछ चीजों को टालने की कोशिश करते हैं, लेकिन जैसे जैसे यह टाल रहे हैं, वैसे वैसे चीज़े बड़ी होती चली जा रही है, और third party definitely किसी third party situation में फस्ती हुई और इनको धोका देती हुई दिखाई दे रही है, आपके partner को ऐसा एसा होने लगा है कि अब इनकी जिंदगी और इनका ये जो relationship है, ये कोई बचा नहीं सकता है, क्योंकि जिस तरीके से धोका इनों ने आपको दिया, उसी तरीके का धोका ये third party इनकी जिंदगी में देती हुई दिखाई दे रही है, अपनी जरूरतों के लिए इसने आ कि इनको इनके कार मिक्स ही भुगतने पड़ रहे हैं, क्योंकि इनोंने आपको धोका दिया, वैसे ही ये third party इनको धोका देती हुई दिखाई दे रही है, ये थे आज के कार्ड, ये थे आज की reading, I hope आपके साथ resonate की होगी, so like, share, subscribe जरूर कीजेगा, comment box में claim कीजेगा, triple one, अ झाल